जय हिंद टू ऑल the officers. कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रतीक। दोस्तों, हाल ही में जियोपॉलिटिकली यहाँ पे न्यूज़ में एक बहुत ही बड़ा यहाँ पे हमें अपडेट जानने को मिला है। अब यहाँ पे दोस्तों देखोगे Mauritius के लिए यहाँ पे एक बल्ले बल्ले वाली बात यहाँ पे हो गई है, क्योंकि यूके ने ऑफिशियली यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया है कि वो यहाँ पे दोस्तों Chagos Islands, जो यहाँ पे दोस्तों आपको Mauritius का ही पार्ट देखने को मिलता था, अब इसको यहाँ पे वापस देने की बात कर दी है। ये कोई मामूली इवेंट नहीं दोस्तों, ये बहुत ही बड़ी बात है। और इसी के साथ एक बहुत ही बड़ी बात आपको देखने को मिलेगी कि जो डीकोलोनाइजेशन का जो प्रोसेस है ये हमें देखने को मिलता है। और ये जो Mauritius था ये दोस्तों यूके का आखिरी अफ्रीकन कॉलोनी था। अब हम जैसे भारत के लोग, हम भी कॉलोनी के पार्ट थे, है ना, हम तो ज्यादा खुश रहेंगे कि भैया जो Mauritius का जो Chagos Islands है ये क्या हो गया है, ये डीकोलोनाइज्ड हो गया है। ठीक है, इंडिया का अहम भूमिका रहा है, वीडियो में अंत तक बने रहिए, सब आपको बताऊंगा। अब यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं कि हमें इसमें क्या-क्या इवेंट्स देखने को मिला है। अब हाल ही में बात करेंगे तो यूके ने और Mauritius ने एक अग्रीमेंट कर दिया है साइन, और सीधा-सीधा यहाँ पे यूके ने बोल दिया है कि हम यहाँ पे जो Chagos Islands है, यहाँ पे ध्यान से देखना कि हम यहाँ पे जो Chagos Islands है, खासकर आर्किपेलागो है, आर्किपेलागो मतलब क्या होता है, कई सारे आइलैंड्स का समूह, है ना। तो ये जितने भी जो आइलैंड के समूह जो आर्किपेलागो था, जिसको यहाँ पे शागोस बोला जाता था, ये दिया जा रहा है वापस से Mauritius को, जो ओरिजिनली इन्हीं का था। मैं पूरा आपको हिस्टोरिकल टाइमलाइन बताऊंगा कि कहां से शुरुआत हुई है और यूके ने कैसे इलीगली इसको ऑक्यूपाई कर लिया था अपने यहाँ पे षड्यंत्रों से। ठीक है, अब यहाँ पे देखा जाए बहुत ही लंबा डिस्प्यूट तो था ही, बट अब ये जो यूके का जो आखिरी अफ्रीकन कॉलोनी जो Mauritius का जो आप देख सकते हो शागोस आपका आर्किपेलागो है, ये अब क्या हो गया, डीकोलोनाइज्ड हो गया है। ये अच्छी बात है। अब यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं कि इसमें हमें क्या-क्या पूरा इवेंट देखने को मिलता है, बट हम इसको पीपीटी से नहीं समझेंगे, हम इसको अच्छे से राइट करके समझेंगे। कैसे भैया, आइए बात करते हैं। तो होता क्या है, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करेंगे। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की दोस्तों यहाँ पे बात करेंगे, फटफट से करेंगे, आपको कभी टाइम में आपको चुटकियों में हर चीज पता चल जाएगी। देखो शुरुआत होती है दोस्तों सिक्सटींथ सेंचुरी से, सिक्सटींथ सेंचुरी से शुरुआत होती है जब यहाँ पे जो पोर्तुगीज है, जो पोर्तुगीज है ये यहाँ पे क्या करते हैं, इस आइलैंड को, क्या नाम है इसका दोस्तों, तो यहाँ पे जो शागोस का जो आर्किपेलागो है इसको क्या करते हैं दोस्तों, ये डिस्कवर करते हैं, खोज करते हैं इसकी, नंबर वन। ठीक है, पुर्तगाली इसको यहाँ पे डिस्कवर करते हैं शागोस के आर्किपेलागो। बहुत ही बढ़िया। अब इसमें Diego Garcia क्या है इसकी भी बात करेंगे, बट यहां पे बात करेंगे दूसरी जो कि है कि सेवनटीन्थ से एटीन्थ सेंचुरी की अगर आप बात करो, इसकी अगर आप बात करोगे तो बाद में फ्रेंच क्या करते हैं, जो फ्रेंच है दोस्तों वो यहाँ पे आते हैं Chagos के आर्किपेलागो में, याद रखना। और ये क्या करते हैं, इसको इलीगली, इलीगली दोस्तों क्या करते हैं, इस आइलैंड को, आर्किपेलागो को ऑक्यूपाई करते हैं, याद रखना, ठीक है। बहुत ही बुरी बात है, किसके लिए, खासकर Mauritius के लोगों के लिए। अब होता है क्या दोस्तों कि यहाँ पे फिर नाइनटीन सेंचुरी में, खासकर आपको एग्जैक्ट आपको यहाँ पे ईयर बता रहा हूँ कि अठारह सौ चौदह, 1814 में क्या होता है, फ्रेंच में देखोगे नेपोलियन बहुत ही हाई राइज में था, बट वाटरलू का युद्ध होता है। फिर बाद में देखोगे क्या होता है, नेपोलियन का जो पावर है बहुत ही ज्यादा आपका यहाँ पे एक किस्म से खत्म ही हो जाता है, है कि नहीं। फिर उसके बाद देखोगे जो यूके है, खासकर तब के टाइम में ब्रिटेन बोला जाता था, वो क्या करता है, Mauritius को, Mauritius को प्लस यहाँ पे जो Chagos का आर्किपेलागो है इसको क्या करता है, कॉलोनाइज करता है, कॉलोनाइज करता है, इलीगली करता है, ठीक है। यहाँ के Mauritius के लोग बड़े तंग हो जाते हैं, परेशान होते हैं कि आपने ऐसा कैसे कर लिया, बट यहाँ पे यूके इलीगली कर देता है। बहरहाल फिर बाद में हमें देखने को मिलता है लड़ाइयाँ चलती है, हमने भी यहाँ पे लड़ाई लड़ी है ना, कई इंडिपेंडेंस मूवमेंट देखने को मिलते हैं, और एक एक करके ऐसा टाइम आता है ट्वेंटी सेंचुरी में, खासकर मिड ट्वेंटी सेंचुरी में, कि यूके समझ जाता है कि भाई अब हम पूरे दुनिया में, विश्व में अब यहाँ पे हम रूल नहीं कर सकते, कॉलोनाइज यहाँ पे नहीं कर सकते। तो धीरे धीरे करके क्या करता है यूके, हर जगह क्या कर रहा है, डीकोलोनाइज करता है हर कंट्रीज को। भारत को किया, यहाँ पे कनाडा को किया, कई सारे साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज को किया, अफ्रीका को किया, Mauritius को भी किया। बट यहाँ पे बात क्या है कि आपका साल आता है 1965। अब यूके ने बड़ी यहाँ पे चालाकी कर दी। 1965 में इन्होंने क्या कर दिया कि यहाँ पे जो Chagos का, Chagos का जो आर्किपेलागो था, इसको यहाँ पे कर दिया रीनेम, इसको कर दिया दोस्तों इन्होंने रीनेम, मतलब इसका यहाँ पे नया नामकरण कर दिया। और क्या नाम इसका यहाँ पे रख दिया कि यहाँ पे British, British Indian, Indian Ocean Territory, territory, ठीक है, ये इसका नाम रख दिया। वो अब यहाँ पे बोलोगे सर ये क्यों क्या किया इन्होंने, भैया यही इनका यहाँ पे चालाकी थी। ये जिस भी कंट्री को यहाँ पे आप कह सकते हो इंडिपेंडेंस दिए हैं, उससे पहले ये पार्टीशन करके आते हैं। इंडिया का क्या किया, इंडिया पाकिस्तान बना दिया, आप देखोगे नॉर्थ और साउथ कोरिया कर दिया, इसराइल और यहाँ पे देखोगे आपको यहाँ पे, अ, गल्फ कंट्री का वॉर देखने को मिलता है। ये सारा आज आप geopolitical चेंजेस देख रहे हो ना, प्रॉब्लम देख रहे हो, इसमें यूके का बहुत बड़ा हाथ है। और इसमें देखोगे तो Mauritius को भी यहाँ पे Chagos Archipelago से अलग कर दिया, बोला ये हमारा है, चलो कोई बात नहीं, बहुत विरोध देखने को मिला। फिर बाद में क्या होता है कि 1968 को Mauritius को मिलती है आजादी, Mauritius को मिलता है यहाँ पे इंडिपेंडेंस, याद रखना, किससे? ब्रिटिशर से। बट प्रॉब्लम यहाँ पे क्या आती है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, 1965 से 68 के बीच में 1966 का इवेंट आता है और यहाँ पे यूके क्या करता है, बिना इनके परमिशन के यूके देता है यूएसए को Diego Garcia. ठीक है, अब ये क्या है दोस्तों, अब ये जो Chagos Archipelago इसमें कई सारे आइलैंड्स है, इसी में एक अटोल आइलैंड देखने को मिलता है Diego Garcia, और ये Diego Garcia दोस्तों यूके देता है यूएसए को लीज पे कि भाई आप यहाँ पे military base बनाओ, न्यूक्लियर सबमरीन बनाना है, वेपन बनाना है, जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना बना लो, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो 66 में देखोगे ये पूरा डील यूएस और यूके में देखने को मिलता है। अब इसके वजह से क्या होता है कि नुकसान किसका हो रहा है, यहाँ पे Mauritius के लोगों का हो रहा है, वो बड़े परेशान हो रहे थे। और इसमें देखने को मिलता है कि इन रिटर्न में यूके ने यूएस से बोला कि हम आपको लीज पे तो दे रहे हैं, जो करना आप कर लो, बट आपको इंटरनेशनल लेवल पे हमें सपोर्ट करना है। जब ये डिस्प्यूट आपको ऊपर वाली चीजों में देखने को मिलेगा तब यूएस को हमें सपोर्ट करना पड़ेगा। अगर मान लो इंडिया ने कोई मामला उठा दिया इसके बारे में या फिर Mauritius ने उठा दिया तो आपको सपोर्ट करना है। तो ये चीज देखने को मिलती है। और यहाँ पे क्या करता है यूएस, अपना military base बना रहा है, इंफ्रास्ट्रक्चर पे इंफ्रास्ट्रक्चर, सबमरीन, ये सब देखने को मिलता है। और ये 66 से देखोगे आप लगभग लगभग यहाँ पे 1968 से लेके 73 तक यूके ने यहाँ पे एक तरीके से जो Chagos Archipelago की जो नेटिव पॉपुलेशन थी, जो यहाँ के जो लोग रहते थे, उनको यहाँ पे बिल्कुल क्या कर दिया, वाइप आउट ही कर दिया, निकालने की पूरी प्रक्रिया। जैसे यहाँ पे यूएस में देखोगे तो ब्रिटेन ने क्या किया, यहाँ पे जब वो रहते थे, जो रेड इंडियंस थे, जो नेटिव अमेरिकन थे, उनको पूरा वाइप आउट कर दिया। वैसे Chagos Archipelago में क्या किया इन्होंने, जो नेटिव, जो यहाँ के रहने वाले लोग थे, उनको इसी टाइमलाइन के फ्रेम में वाइप आउट कर दिया, निकाल दिया। और यूएस के आर्मी को बोला कि आप आराम से यहाँ पे रहो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये बड़ा डिस्प्यूट आपका चल रहा था दोस्तों, और इसलिए मैंने सोचा कि आपको यहाँ पे अच्छे से मैं यहाँ पे समझा देता हूँ, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको यहाँ पे बता दी है, ठीक है, हर चीज मैंने आपको बता दी है, है ना। डिस्प्यूट के बारे में मैंने आपको आराम से बता दिया है, आप आराम से इसको यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ है, कई सारे लीगल डिस्प्यूट हुए और आपको देखने को मिलता है कि यहाँ पे, है ना, यहाँ पे देखोगे तो कई सारे लीगल डिस्प्यूट्स हमें देखने को मिलते हैं। Mauritius ने फिर ये मामला इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में उठाया और यहाँ पे देखोगे लगभग आपका 2019 में बात जाती है और फिर बाद में इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी यूके को बोलता है भैया चल क्या रहा है, आप ऐसे इलीगली कैसे कर सकते हो, आपको तो ये देना ही पड़ेगा Mauritius को। फिर भी लगभग देखोगे पांच साल तक नहीं मानते, कई सारे आपको डिलेज देखने को मिलते हैं, है ना। फिर यहां पे देखोगे कि यूके और यूएस इन रिटर्न में ये चाहते थे, इंडिया तो खुल के सपोर्ट कर रहा था Mauritius को, बट यूके और खासकर यूएस, यूएस चाहता था कि भैया हमने तो यहाँ पे military base बना दी, Indian Ocean में हमारी पकड़ है, तो भैया हम कैसे ऐसा दे दे, कुछ तो हमें भी सिक्योरिटी थ्रेट हो सकता है, चाइना का इतना एक्सपेंशन बढ़ रहा है, आपको हमारे लिए भी सोचना पड़ेगा। तो इंडिया ने यहाँ पे बोला, सिंपल सी बात है कि आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, आप यहाँ पे Mauritius को, Mauritius यहाँ पे क्या करेगा, Diego Garcia जो आर्किपेलागो आपका Chagos का ही पार्ट है, ये यूएस को 99 इयर्स के लिए, मतलब सॉरी यूके को 99 इयर्स के लिए यहाँ पे लीज पे दे देगा। फिर बाद में आप यूके और यूएस का डील है, यूएस आराम से Diego Garcia में रह सकता है, बट लीज पे रहेगा, पैसा देना पड़ेगा भैया Mauritius को। तो ये लीज पर 99 इयर्स के लिए ये दिया हुआ है, यही नेगोशिएशन हुआ है और यहाँ पे Mauritius को ऑफिशियली ये जगह अब मिल चुकी है। बट बहरहाल कई सारे हमें नेगोशिएशन हिस्ट्री देखने को मिली है। रिसेंटली बात करूं 2022 में ही जो ऋषि सुनक की गवर्नमेंट थी तब के टाइम में, तो लगभग 11 राउंड्स ऑफ नेगोशिएशन हमें यूके और यहाँ पे Mauritius के बीच देखने को मिले। प्रेजेंट की जो गवर्नमेंट है लगभग यहाँ पे देखो दो राउंड्स ऑफ हमें नेगोशिएशंस देखने को मिले, तो लगभग इसमें भी दो साल लगे, 2022 से लेकर 24 तक दो साल सिर्फ नेगोशिएशंस में ही लगे, ठीक है। तो इसके बाद ही अब यहाँ पे क्या हो गया है, डिसाइड किया गया कि यहाँ पे Mauritius को ही तो आर्किपेलागो मिल गया Chagos का, बट यहाँ पे इन रिटर्न यहाँ पे ये लोग लीज पे दे सकते हैं Diego Garcia किसको, यूके को दे सकते हैं फॉर 99 इयर्स लीज पे, पैसा देना पड़ेगा अब यूएस यूके वालों को। अब यहाँ पे बात करते हैं दोस्तों कि इसका लोकेशन कहाँ पे, ये देखोगे तो हमारा है प्यारा भारत, इसको हम कलर कर देते हैं चेंज। ये है हमारा दोस्तों प्यारा सा भारत, आप यहाँ पे देख सकते हो। इसी के लगभग नीचे डाउन साउथ देखोगे लगभग हजार किलोमीटर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा Chagos Archipelago. ये दोस्तों अफ्रीका के बड़े पास है, ठीक है, इसलिए आपको दोस्तों क्या एक अफ्रीकन कंट्री है। अब यहाँ पे दोस्तों बात करें तो ये और ज्यादा मैंने जूम करके आपको बताया है। ये है आपका दोस्तों, ये है आपका दोस्तों कहां गया, हाँ ये है Chagos का आइलैंड, जिसको पहले ब्रिटिश Indian Ocean टेरिटरी बोला जाता था। इसको जूम करोगे अच्छे से तो आपको यहाँ पे Diego Garcia का आपको military base देखने को मिलेगा जो आपका यूएस का था, है ना। अभी तो लीज पे चला गया ये, तो लगभग 1600 किलोमीटर देखोगे इंडिया के डाउन साउथ में पड़ता है ये आपका Chagos का आर्किपेलागो। इसमें और भी कई सारे आइलैंड है, Diego Garcia जैसे मैंने आपको बताया, पेरोज, बेनोज और आपका यहाँ पे डेंजर आइलैंड, ठीक है। ऑलरेडी कई सारे इसके अटोल आइलैंड्स देखने को मिलते हैं। वेदर इसका यहाँ पे अच्छा खासा है, ट्रॉपिकल है, मरीन क्लाइमेट है और अच्छा ही यहाँ पे माना जाता है, ठीक है। अब आपके लिए दोस्तों मैं एक सवाल छोड़ के जा रहा हूं, क्योंकि Mauritius की बात हो रही है कि अभी के यहाँ पे प्रेजेंट आपको यहाँ पे प्रेसिडेंट आपको कौन देखने को मिलते हैं Mauritius के। अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा जरूर शेयर कीजिए, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिए।